हेलो एवरिवान आपका स्वागत है मेरे चैनल दिलिशियस फूड विद दीपती में और मैं हूँ दीपती तो आज हम बनाएंगे पैनकेक्स ये बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी बहुत पसंद आते हैं ये बहुत ही छटपट बन कर तेयार हो जाते हैं तो चलिए पैनकेक्स बनाने के लिए हम एक मिक्सिंग बोल में सबसे पहले लेंगे एक कब दूद ये रूम टेंपरिचर दूद है इसमें हम डालेंगे आधा टी इस्पून सफेद सिर्का अब इन दोनों को हम बहुत अच्छे से मिला देंगे अब हम इसमें डालेंगे एक टी इस्पून वैनिला एसेंस और साथ ही हम डालेंगे इसमें दो टेवल इस्पून रिफाइंड ओयल आप कोई भी फ्लेवरलेस ओयल ले सकते हैं मैंने सनफ्लार ओयल लिया है अब इनको भी अच्छे से मिला लेंगे अब हम इस पर रखेंगे एक छन्नी और इसमें डालेंगे एक कप मैदा एक टी इस्पून बेकिंग पाउडर आधा टी इस्पून बेकिंग सोडा और एक चौथाई कप पिसी हुई जीनी इन सब को मिलाते हुए हम इसमें छान लेंगे अब एक विस्क की हेल्प से हम इसको बहुत अच्छे से मिला लेंगे इसको बहुत तेजी से नहीं फेट ना है हमको सिर्फ हलके हाथों से एक ही डारेक्शन में घुमाते हुए इसको मिलाना है आप इसकी कंसेस्टेंसी देख सकते हैं बैटर एकदम रेड़ी है तो चलिए फिर इसके पैनकेक्स बनाते है पैनकेक्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पर नौनेस्टिक दवा लिया है इसमें एक चमचा भरके हमने डाला है बैटर आप चाहें तो एक चाथ हाई कप या एक ती हाई कप का नाप भी बना सकते हैं जिससे सारे ही पैनकेक्स एक साइस के बनते हैं तो बहुत ही अच्छे लगते हैं देखने में यहाँ पर आज एकदम सिम है पूरी कुकिंग जो है वो सिमाच पर ही होनी है यह अंदर तक अच्छे से पक जाते हैं सिमाच पर ही अब इसके उपर हम देखेंगे कि बबल्स आना शुरू हो गए है तो इसका मतलब है यह बहुत अच्छे से अब पकना शुरू हो गया है थोड़ी देर बाद ही आप देखेंगे कि इसमें जो bubbles हैं वो थोड़ी से कम होने लगे हैँ और इसके किनारे जो हैं वो सूखने लगे हैं तो आप समझ जाएंगी आप इसको पलटने का समय हो गया है आप इसको पलट देखिए कितना खुबसूरत सा कलर आया है इसको पलट कर दूसी दरब से भी हम एक मिनट पका लेंगे इसी तरह हम सारे पैन केक्स रेडी कर लेंगे अब हम इस पर डालेंगे शहद तो आप इंजॉय करें अपने गर्मा गर्म पैनकेक्स मीठे मीठे शहद के साथ मैं पैनकेक्स को हनी के साथ सर्फ कर रही हूँ आप चाहें तो चॉकलेट सीरप के साथ स्ट्रॉबरी सीरप के साथ या फिर मैपल सीरप के साथ भी सर्फ कर सकते है आप अपने गर्मा गर्म पैनकेक्स इंचुआए करे आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करें इसे शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले थैंक यू फर वाचिंग